Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. अगर आप इस चैनल पे पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। जैसे कि आप सभी जानते हैं, इस चैनल पे हमने हर तरीके के मटेरियल आप लोगों की सुविधा के लिए अपलोड कर रहे हैं। और आज हम सॉल्व करेंगे, एक से अंडरस्टैंड करेंगे नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए सेकंड लैंग्वेज तेलुगु का एक और लेसन, सिक्स्थ लेसन है। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझको सपोर्ट कीजिए और साथ ही साथ आप अपने कमेंट्स, वैल्यूएबल कमेंट्स भी भेज सकते हैं। मैं प-, सभी कमेंट पढ़ता हूं और किस तरह आपको अंडरस्टैंड हुआ है और कैसा लगा है लेसन, आप समझाने की कोशिश, आप कमेंट भेजने की कोशिश कीजिए। बेस्ट ऑफ लक। चलिए आज हम पढ़ेंगे మధుర వచనాలు. मधुरा मतलब होता है स्वीट, वचनालु का मतलब होता है टेक्स्ट, स्वीट टेक्स्ट, टेक्स्ट हम जिसको कहते हैं। चलिए उसके बाद यहां पर देखिए, చదవండి ఆలోచించి చెప్పండి, इसको पढ़ना है हमको और इसको सोच समझ कर बोलना है। देखिए, మంచి మాట మనలో మంచినే పెంచును, अच्छी बात हम सब में अच्छाई को बढ़ावा देती है। మంచి పెరగ మనిషి మంచి అవును, మంచి పెరగ మనిషి మంచి అవును, माने अच्छाई अगर कोई इंसान अपने आप में बढ़ा लेता है तो उसके साथ अच्छा ही होगा। చెట్టు కెరువు వేయ చెరుపక బలమిచ్చు, झाड़ को दवाई डालने से बहुत उसको ताकत मिलती है। మంచి ఎరువు గూర్చి మంచి ఫలము, अगर अच्छी दवाई हम डालेंगे तो उसका रिजल्ट भी हमको अच्छा होगा। ये पोएम था। अब इसके अंदर देखिए, यहां पर क्वेश्चन दिया गया है, మంచి ఎరువు దేనిని కురుస్తుంది। మంచి ఎరువు माने अच्छा अगर हम दवाई डालेंगे झाड़ को तो क्या हमको मिलता है, तो यहां पर लिखेंगे మంచి ఫలాన్ని ఇస్తుంది बोलकर हम लिख सकते हैं। మంచి ఫలాన్ని, మంచి ఫలాన్ని ఇస్తుంది, अच्छा फल देता है, ये हम लिख सकते हैं। మనం మంచి వారం కావాలంటే పై పద్యం ప్రకారం చేయాలి। हम अच्छे बनने के लिए ये पोएम है, ऊपर के पोएम के मुताबिक हम क्या करना चाहिए, तो क्या करना चाहिए, हमें अच्छाई को बढ़ाना चाहिए। మనలో మంచిని పెంచాలి, इस तरह आप लिख सकते हैं। మనిషి ఎప్పుడు మంచివాడవుతాడు, इंसान या आदमी कब अच्छा हो सकता है, తనలో మంచిని పెంచుకున్నప్పుడు लिख सकते हैं इसका अंदर, తనలో మంచిని తనలో మంచిని పెంచుకున్నప్పుడు. ये आप इस तरह लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए इस लेसन का एम क्या है, टारगेट क्या है। ఎంతో మంది కవులు మనుషుల జీవనాన్ని లోతుగా పరిశీలించారు. ఎంతో మంది कई पोएट्स इंसान के जिंदगी के बारे में गहराई से डीपली रिसर्च करे हैं। పరిశీలించారు का मतलब रिसर्च करे हैं। స్వంత అనుభవం మేరకు अपने एक्सपीरियंस के तहत సత్యాలను గుర్తించారు। सच्चाई को पहचाने हैं। అలా పరిశీలించి इस तरह रिसर्च करके गौर करके గుర్తించి पहचान के అనేక విషయాలను बहुत सारे चीजों को వారి గ్రంథాల్లో उन लोगों की किताबों में మన కొరకు రాశారు। हम लोगों के लिए लिखे हैं पोएट्स। అవన్నీ నీతి పద్యాలు, वो सब मोरल पोएम्स है। మనలను మంచిగా మలిచే అటువంటి हमको अच्छाई की तरफ बढ़ाने वाला या अच्छाई का रास्ता दिखाने वाले उत्तम పద్యాలు ऐसे अच्छे पोएम्स అందించడమే हम तक पहुंचाना ఈ పాఠం उद्देश्य इस लेसन का एम है। चलिए उसके बाद यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट क्या दिया है, పాఠ్య భాగ వివరాలు, लेसन के डिटेल्स क्या है आपको देखना चाहिए। ఈ పాఠం పద్య ప్రక్రియకు చెందింది। ये लेसन का प्रक्रिया माने किससे रिलेटेड है, पूरा पोएम से रिलेटेड है। కొన్ని నియమాలు माने कुछ कंडीशंस సూత్రాలతో పో फार्मूला से లోబడి माने कुछ नियम कुछ फार्मूलेस यूज करके लिखने को लिखने रास्ते लिखने के वाला ही पोएम है, उसी को हम पोएम कहते हैं। मतलब कोई भी पोएम ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर हमको कुछ नहीं मालूम है। हर पोएम के अंदर एक मोरल हमको लेसन रहता है। हर पोएम से हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। ఈ పాఠం కవిత్రయం నన్నయ్య తిక్కన ఎర్రన। कवित्रयम, कवित्रयम माने त्रयम मतलब तीन को कहते हैं, थ्री। तो నన్నయ్య తిక్కన ఎర్రన तीनों मिलकर लिखे सो पोएम। ఆంధ్ర మహాభారతంలోని ఆంధ్ర మహాభారతం के పద్యాలు ये पोएम्स है सभी इसके अंदर। శ్రీనాథ మహాకవి రాసిన హరవిలాసంలోని పద్యం, उसके बाद श्रीनाथ महाकवि लिखे सो हरविलासम बोलने के उसके अंदर के पोएम। కురవి గోపరాజు రాసిన సింహాసన ద్వాత్రింశికలోని పద్యం, కురవి గోపరాజు लिखे सो సింహాసన ద్వాత్రింశికలో పద్యం। చరిగొండ ధర్మన రాసిన చిత్రభారతంలోని పద్యం, ఆరు పద్యాలు ఉన్నాయి। इसके अंदर पूरे पोएम्स सिक्स पोएम्स है, तो हर किसी के अलग अलग नन्नయ్య తిక్కన ఎర్రన के है, आंध्र महाभारत में से लिए गए हैं, उसी तरह श्रीनाथ महाकवि है, हाराविलासम से लिए गए हैं। कुरवी गोपराजू है, सिंहासनम से लिए गए हैं। उसी तरह चरगोंडा धर्म लिखे सो चित्रा भारतम से इस तरह लिख के पोएम्स यहाँ पर लिखे हैं। चलिए उसके बाद पोएट का इंट्रोडक्शन देखिए। इसके अंदर तेलुगु महाभाరत రాసిన వారిత్రం कहते तेलुगु के अंदर जो महाभारत लिखे उसको कवित्रयम कहते हैं। नन्नय, तिक्कना, एर्रना तीनों को मिलाकर कहते हैं। कवित्रम అంటే నన్నయ, ఎర్రన, తిక్కన तीनों को महाभारत को कंप्लीट करे सो नन्नय। ఈయన राजराज नरेंद्र नासिनो राजराज नरेंद्र के पास आस्थान कवि थे, मतलब उनके दरबार के पोएट थे। नो ఆంధ్ర మహాభారతంలో మొదటి రెండున్నర పర్వాలు రాష్ట్రం। आंध्र महाभारतम के पहले टू एंड हाफ पर्व माने पार्ट्स लिखे वाले है। आंध्र शब्द चिंतामणि అనేది ఈయన మరొక రచన। इनके और एक किताब का नाम है जिसका नाम है आंध्र शब्द चिंतामणि। मतलब इन्होंने महाभारत में भी योगदान दिए और इनके दूसरे अलावा भी किताबें हैं। उसके बाद आता है तिक्कना। नेक्स्ट ఈయన నెల్లూరు మనుమసిద్ధి ఆస్థానం, इन्होंने नेल्लूर के मनुमसिद्धि के पोएट थे, दरबार के। ఆంధ్ర మహాభారతంలో పదిహేను పర్వం, आंध्र महाभारत में fifteen parts, four four parts से लेके एटीन पार्ट के आखिरी तक लिखे वाले हैं, कंप्लीट करे वाले हैं। ఈయన రాసిన మరొక एक और किताब लिखे जिसका नाम है निर्वचनोत्तर रामायणम, ये भी किताब इन्हों लिखे हैं। ఎర్రన ఈయన प्रोलय वेमारेड्डी आस्थान, प्रोलय वेमारेड्डी के दरबार के पोएट थे। ఆంధ్ర మహాభారతంలో నన్నయ్య రాయగా మిగిలిన భాగాన్ని రాశాడు। आंध्र महाभारत में नन्नया जो पार्ट्स लिखे थे उसके अंदर कुछ हिस्सा बचा हुआ था, इन्होंने कंप्लीट किया है इसको। అది మూడవ అరణ్య పర్వం, ये तीसरा अरण्य पर्व माने अरण्य चैप्टर का आधा हिस्सा है, సగభాగం। उत्तरा हरिवंशम అనేది కూడా, उत्तरा हरिवंशम इनकी दूसरी किताब है। महाभारत भी लिखे ये तीनों, उसके अलावा इनकी अलग अलग किताबें भी है। उसी तरह श्री नृसिंह पुराणम बोलने की एक और भी किताब है इनकी। इस तरह तीन किताबें इनके है। चलिए नेक्स्ट श्रीनाथुడు ये देखेंगे। ఈయన సర్వజ్ఞ సింగభూపాలుని ఆస్థాన కవి, इन इनके आस्थाना, इनके दरबार के पोएट थे। विद्याधिकारी और विद्या अधिकारी महाकवि पोतना को समकालिकुడు, विद्याधिकारी महाकवि पोतना के बराबर तुलने वाले पोएट है। कवि सार्वभौमुడిగా కీర్తి పొందిన, कवि सार्वभौम माने पूरे पोएटों का पोएट बोलकर भी मशहूर हुए। का उसके बाद काशी खंडमु हरविलासमु बोलने के इनकी किताबें भी ये है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट और एक पोएट के बारे में हम देखते हैं। ये और दो पोएट्स हैं यहाँ पर, देख सकते हैं आप यहाँ पर।
కొరవి గోపరాజు ఈయన పల్లికొండ మహారాజైన రాణమల్లన్న ఆస్థాన కవి. इन्हों पल्लाकोंडा महाराज के राणा मल्लन्ना के आस्थाना कवि थे. ये महाबादशाह का नाम है, जबकि दौर के किंग का नाम है. ముప్పై రెండు కథలతో కూడిన కథా కావ్యాన్ని థర్టీ టూ ముప్పై రెండు का मतलब थर्टी टू कहानियों से जुड़े हुई कथा काव्यानि में एक कहानियों का गुच्छा इन्होंने लिखे हैं. అదే సింహాసన ద్వాత్రింశిక అనే గ్రంథం, यही किताब का नाम है इनके. क्या नाम है? सिंहासना दात्रिशिंखा, द्वात्रिंशिका ये नाम है, शिका द्वात्रिंशिका ये. చరిగొండ ధర్మన ఈయన ఓరుగల్లుకు ప్రధానమంత్రిగా పరిచయం. ओरुगल्लु के प्राइम मिनिस्टर थे इन्हों. ओरुगल्लु मालूम है लला झांसी लक्ष्मी लक्ष्मीबाई, ऐसे जो ओरुगल्लु के बारे में आप लोग पढ़ेंगे, देखिए एक बार उनके बारे में, तो उनके प्राइम मिनिस्टर थे. ఎనుమలపల్లి పెద్దన మాత్యుని ఆశ్రయించాడు. उसके बाद एनुमलपल्ली पेद्दना मातृ के आश्रम ఆశ్రయించారు माने उनके पास नो पोएट की लिखना या पोएट बनना सीखे, मतलब उनके शिष्य समझिए. चित्र भारतम ఈయన ప్రముఖ రచన. चित्र भारतम इनका अहम हिस्सा है. चलिए अब यहां से पोएम से अच्छी तरह पहले समझना है. देखिए पहले पढ़ूंगा उसके बाद समझाएंगा. తనయుండు తల్లిదండ్రులు పనిచిన పని సేయుడేని సేయడేని పలు కేడల్ జే కొనండేని వాండు తనయుం డనంబడున్నే పిత్ర ధనమును కర్హుండగనే. थोड़ा टफ है संस्कृत वर्ड से देखिए. तनयुंडु माने लड़के को कहते हैं, सन, यहां पर लिखूंगा मैं सन, बेटा. तल्लीदंडुलु ये तो पता है आपको, माता पिता. पानी चीना पानी माने पानी चीना पानी जो आगना देते हैं काम, माने माँ बाप जो काम बोलते हैं वो काम. सेया डेनी नहीं करने वाला, माँ बाप का काम नहीं करने वाला, माँ बाप की बात नहीं सुनने वाला. पलु केडल जे, यहां पर क्या करे, पलु केडल जे माने माँ बाप की बात, पलु मतलब बात, केडल सुनना ही सुनना. कोनंडेनी यहां पर कह रहा है कोनंडेनी जेयु कोनंडेनी जो नहीं करने वाला होता है, वाडु वैसा. तनयुंडु लड़का, डनम बड़ुने माने अनबड़ुनु कहलाता है. पितृधनमु करुंडगने, पितृधनमु माने माँ बाप का जो धन दौलत जो जो भी जायदाद रहती है కర్హుండగన क्या ऐसा इंसान जो माँ बाप की बात नहीं सुनता, जो माँ बाप की बात नहीं मानता, जो माँ बाप का काम नहीं मानता, ऐसा लड़का क्या बाप की जो जायदाद होती है उसका हकदार है क्या? ये पूछ रहा है हमको। तो इसका मीनिंग कैसे ले सकते हैं? माँ बाप जो काम कहे वो काम नहीं करने वाला और माँ बाप की बात नहीं सुनने वाला, ऐसा क्या माँ बाप का लड़का माँ बाप का बेटा कहलाता है? या या सचमुच का ये सचमुच का माँ बाप का बेटा कहलाता है? और ऐसे लड़का क्या अपने बाप के हकदार, बाप के जायदाद का हकदार होता है बोलकर हमको सवाल पूछ रहा है। चलिए इसके बाद ఓరులేమేమి యునర్చిన నరవర యప్రియము తన మనంబున కగుదా నోరులకు నవి సేయకునికి పరాణయము परमधर्म पथमुलकेल्लन। थोड़ा टफ वर्ड्स है, संस्कृत वर्ड्स है, इसको समझना है। देखिए यहाँ पे क्या कहता है, ओरुलमेमी, यहाँ पर ओरुलु माने दूसरे लोग, इतरुलु, परुलु, परुलु, ओरुलु मतलब परुलु, एमी, एमी माने क्या, युनर्चिना, युनर्चिना का मतलब ओनर्चिना, क्या करेंगे, क्या करेंगे या क्या काम करेंगे। तो नरवरा, यहाँ पे क्या कहता है, नरवरा यप्रियमु, नरवरा अपने माने अपने दिल को, यप्रियमु माने अपने दिल की चाहत, यप्रियमु का मतलब अपने दिल की चाहत। तो क्या कहता है यहाँ पे, ओरुल मेमी मतलब दूसरे लोग, युनर्चिना माने जो जो काम करेंगे, नरवरा यप्रियमु तना मनम्बुना कगुदा मतलब अपने दिल को और उसी तरह ना पसंद करते हुए करेगा। अवी, नवी मतलब अवी वो, नोरुलकु, नोरुलकु वो, सेयकुनिकी, सेयकुनिकी मतलब नहीं करने वाला, परायणमु, परायणमु माने पर माने उत्तमమైన आश्रम जिसको कहते हैं हम, एक अच्छा आश्रम, परम धर्म पथम से इसका परम धर्म माने हमेशा रहने वाला धर्म या सबसे अच्छा धर्म कहलाएगा। मतलब इसका मीनिंग मैं समझाऊंगा, देखिए अच्छी तरह। दूसरों के कौन से कौन से काम करेगा या अपने दिल से या अपने अहिष्टंगा मतलब अपने दिल को नहीं मानते हुए, दिल नहीं बोल रहा तो बिना दिल रखे हुए, कष्टंगा माने बहुत ही मुसीबत से रहता है और दूसरों के मुकाबले में वो काम भी नहीं करे जैसा रहना, मतलब खुद का काम अगर दिल नहीं लग रहा काम तो दूसरों के काम में भी वैसे ही उन्हें रहना है। उसी तरह दूसरों को तकलीफ देना या दूसरों के साथ अच्छा न रहना कहाँ का धर्म है बोलकर हमको सवाल पूछ रहा है। चलिए नेक्स्ट पोएम। क्षमयु నహింసయు సత్యము సమతయు నింద్రియ యజంబు యజయంబు శమము బరిత్య గమును దపోలక్షణములు గ్రమమున నన్నియున నూర్ధ్వగతి కారణముల్। क्षयमु माने बर्दाश्त करना, कोई भी चीज को बर्दाश्त करना। नहिंसयुः माने किसी भी जानदार चीज को नुकसान नहीं पहुंचाना, अहिंसा है असल। नहिंसा मतलब अहिंसा नहीं करे जैसा। सत्यमु मतलब हमेशा सच। सम समतयु का मतलब जो सारे लोगों को बराबर देखना, उसे हम लोग दिमाग रखना है। निंद्रिय जयम्बुलु, निंद्रिय निंद्रिया मतलब इंद्रिय आंख, निंद्रिय जम्बुलु मतलब जो टेक्स्ट के सुख होते हैं वो सुख को जीतना, माने हमारे आंखों से किसी चीज को देखकर जीत हासिल करे जैसा। उसे शममुन आंखों को, बरीत्या माने बरीत्य गमलु अपने स्वार्थ नहीं जैसा। दपो लक्षणमुलु का मतलब होता है कि दूसरों को खैरात करना। ग्राममुना, यहाँ पर क्या कह रहे हैं, क्रममुना माने लगातार हमेशा। नन्युनु ये आदतें। नूर्ध्वगति, नूर्ध्वगति माने सबसे अच्छी गति, सबसे अच्छा मुकाम। कारणमुल माने उसकी वजह बन सकता है। मतलब क्या है, इसका सारांश अगर लेंगे तो हम दूसरों को माफ करके और हिंसा नहीं करे जैसा, सच बोलकर दूसरों के लिए हमेशा सहानुभूति माने रहम रहना, और आंखों के लिए हमेशा सब अच्छा ही हमको दिखाई देना, और दिल में भी अच्छा सोचना, त्याग करना, ये सब एक लक्षण जिसके पास होते हैं वो लक्षण ही सबसे अच्छा इंसान होता है और वही इंसान शख्स मोक्ष भी पाता है बोलकर इस तरह इसका मीनिंग है। नेक्स्ट पोएम। అంధకారి ఎరుంధతి నాదరించే గౌరంబున భేదంబు కలుగకుండా బెద్దవారికి స్త్రీ పుం విభేదమేల మాననీయంబు పుణ్యకార్మంబుగాక। अंधाकारी माने अंधेरा, इसके एक मतलब हम लेते हैं दुश्मन समझिए।
యరుంధతి మరి అరుంధతి దేవి నాదరించే రెస్పెక్ట్ करा గౌరవించే गौरव होना ये उसके लिए सत्कार करना उसकी खुशामदीद करना. भेदम्बु कलुगुకొండే दोनों में फर्क नहीं जैसा. పెద్దవారికి बड़ों को स्त्री पुरुषులు माने आदमियों और औरतों को విభేదములు फर्क नहीं जैसा. माननीयंबु जो हमारे से जो भी हो सकता वो रेस्पेक्ट करके पुण्य कर्मम्बु गाका तो ऐसा इंसान ही अच्छा पुण्य और कर्म करने वाला होता है. इस तरह तो इसका मतलब क्या है, किसी भी इंसान को रेस्पेक्ट करके और हम हमारी अच्छाई को बतलाना है. इतना ही नहीं, आदमी रहो चाहे औरत रहो, दोनों में फ़र्क नहीं जैसा, दोनों को बराबर हम रेस्पेक्ट करना चाहिए. जिस तरह दुनिया के अंदर शिव या दूसरे देवता या अरुंधति है, वो किस तरह दोनों को बराबर पूछते हैं, उसी तरह औरत और मर्द को दोनों को बराबर ही हम देखना चाहिए. और बड़े लोग हमेशा स्त्री और पुरुष के मतलब आदमी और औरत के फ़र्क नहीं देखना चाहिए. तो ऐसे इंसान ही और पुण्य और कर्म कमा सकते हैं. ये आपका आंसर है. और कुछ अगर छूट हो रही है तो माजरत चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ मैं, आप टेंशन मत दीजिए क्योंकि थोड़े टफ वर्ड्स है. ये देखिए, ఎక్కడి నుండియే కూడును నిక్కములై తోక నొక్క నిక్కములై తోచు నొక్క నిముసంబున దా మెక్కడికో విరిసిపోవును డక్కవు సంపదలు మేఘుడంబరములు క్రియన్. ఎక్కడికి నుండియో यहाँ पर क्या कह रहा, ఎక్కడి నుండియో माने कहीं से पता नहीं, కూడును आकर వచ్చి, मतलब इसका मतलब వచ్చి आकर, నిక్కములై నిక్కము నిక్కము ने सच्चाई को कहते हैं, सच ट्रू, असल में निक्कमु है या निकम आई है, निक्कमई तोचुनु दिखता है, నొక్క నిముస్ నొక్క నిముసంబునా నొక్క నిముసంబునా दामेక్కడి तो यहाँ पे एक नొక్క నిమిషం माने एक क्षण, ఒక్క నిమిషం, ఒక్క నిమిషం है असल ये, मतलब संस्कृत में इस तरह का है, नొక్క నిమిషంబునా माने एक क्षण, एक पल में, दामेక్కడో हम कहाँ है, విరిసి పోవును अलग हो जाएंगे उसी तरह, डक्कऊ संपदा, डक्कऊ में संपदा जो हमारे पास जो दौलत है वो दौलत, मेघम बुड़लई बादल की तरह क्रियन उड़ जाती है. अच्छा मीनिंग है. देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है, आसमान में बादल कहीं से आकर जहाँ वहाँ पर बरसे जैसा हमको महसूस होता है, दो मिनट में फिर दोबारा वो कहीं करके चले जाते हैं, एक जगह पर नहीं रहते हैं। उसी तरह दौलत हमारे पास आती है और जाती है, एक जगह पर नहीं रहती बोलकर यह इस लेसन का, इस पोएम का मतलब है। चलिए लास्ट वाला पोएम देखेंगे। శరణాగతుండగున్ వానిన్ గరుణం దనువైన నిచ్చి కావగా దగు భూ వరుణకు బక్షికీనై తన శరీర మాంసంబు శిబి యుసంగండే కరుణన్। थोड़े टफ वर्ड्स है, देखिए अच्छा समझने की। यहाँ पे क्या है, शरणागतुंडुगा, शरणा माने जो हमारे पास शरण मांगने के लिए आने वाला, वानिन उसको, गरुणम माने रहम से, करुणा से, धनुवैना, धनुवैना माना अपने जिस्म को भी चाहे तो, निच्ची देकर, कावगा माने त्याग करके या उसको बचाकर या उसको सेव कर कर, भूवनुरलकై भू वनुर भू वनु डगा डगु भू वनुरलकై तो जो ज़मीन पर रहते उन सभी को, बख्शिका बख्शिकी नैना बख्शिका नैना माने एक कबूतर को भी, कबूतर को भी, तना शरीरा माने तना शरीरा मांसंभु अपने जिस्म का गोश्त पूरा, शिभी देकर योसंगुंडे करुणो माने इव्वलेदा, इसका मतलब नहीं दे सकती क्या या दे सकती है, ऐसा इसका मतलब है। देखिए इसके अंदर क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर, तुम ही मेरी वजह है या तुम ही मुझे बचा सकते हो कहकर इस तरह हमारे पास कोई आता है तो उस पर हम रहम करना चाहिए, हो सका तो हमारे जिस्म का भी उनको त्याग हम देना चाहिए, क्योंकि क्योंकि अपने आप को बचाने वाला एक कबूतर भी, चाहे कबूतर भी हमारे पास आओ तो उसको हम बचाना चाहिए और उसके इस तरह उस पर हम रहम बतलाना चाहिए, तभी एक बादशाह, एक चक्रवर्ती की तरह हम रह सकते हैं बोलकर इस लेसन का पोएम का मतलब है। चलिए यहाँ से ग्रामर है, देखिए इसको అవగాహన ప్రతిస్పందన है। విని ఆలోచించి మాట్లాడు, इसको सोच कर बात करना है। ఈ పాఠం ద్వారా మీరు ఏ ఏ విషయాలను అనుసరించాలో చెప్పండి। इस पोएम से आप कौन से कौन से बातों पर अमल करना चाहिए आप बतलाइए कह रहा है। ఈ పాఠంలోని పద్యాలు చదవండి, వాటిని భావాలు చేయి। इस लेसन के पोएम्स को पढ़िए, उसका भाव बोलिए, आपको भाव ऑलरेडी यहाँ पर मिल जाएगा लास्ट में लेसन के, आप वहाँ से आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है। ఈ పాఠంలో ఒక పద్యం పాదాలు తారుమారయ్యాయి, వాటిని ఈ పద్య క్రమంలో వ్రాయండి।
क्या कह रहा है, ये पोएम के स्क्रैम्बल में उल्टे पुल्टे हो गए हैं, तो इसको हम पीछे से देखकर इसको सही क्रम में लिखना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए, ये पोएम अगर पीछे देखेंगे तो ये लाइन आपको फर्स्ट रहेगी, ये फर्स्ट रहेगी, और सेकंड लाइन आपको ये रहेगी, आपको पीछे पोएम मिल जाएगा, ये रहेगी, और थर्ड लाइन ये रहेगी, फोर्थ लाइन ये रहेगी। आप पीछे से आप देखकर लिख ले सकते हो। चलिए उसके बाद यहाँ पर देखिए, క్రింది పద్య పాదాలు వాక్యాల్లో ఏ పద్యాలు ఉన్నాయి, ये पढ़ना है, ये पढ़ के कौन से पोएम में है आपको ढूंढ कर लिखना है। इसको मैं कुछ भी नहीं कर रहा, आप आसानी से लिख ले सकते हो। चलिए उसके बाद ये करेंगे, క్రింది పద్యాన్ని చదవండి। पोएम को पहचान पढ़ना है, తప్పు माने रॉन्ग वर्ड्स और राइट वर्ड्स ब्रैकेट में बाजू में दिए गए हैं, वहां लिखना है। पहले मैं समझाता हूँ। నిక్కమైన మంచి నీలమొక్కటి చాలు, తళుకు బెళుకు రాళ్ళు తట్టెడేలా, చదవ పద్య మరియు చాలదొక్కటి చాలు విశ్వదాభిరామ. నిక్కమైన మంచి నీలమొక్కటి చాలు, నిక్కము అని నిజం సచ్చా, మంచి నీలమొక్కటి చాలు. दोस्त एक हमको, एक सच्चा बोलने वाला सच्चा एक ही दोस्त हमको चाहिए। తళుకు బెళుకు రాళ్ళు తట్టెడెలా, जगमगाने वाले पत्थर हमको काम नहीं है। मतलब चमक నిక్కమైన మంచి నీల మొక్కటి చాలు, अच्छा पत्थर एक ही चाहिए हमको, जगमगाने वाला पत्थर हमको नहीं चाहिए। చదువ పద్య మరియు చాలా దొక్కటే, पूरे पोएम पढ़ने से एक पोएम पढ़े तो हमको काफी है, पूरे पढ़ने की जरूरत नहीं है अगर समझ के पढ़ेंगे तो। तो इसको यहाँ पर कह रहा है, देखिए, ఈ పద్యం వేమన శతకంలోది కాదు, नहीं नहीं వేమన శతకం का नहीं होता, ये होता है। మంచి పద్యం ఒకటి, एक ही पोएम हमको समझने के लिए काफी है। यस। मेरे से राళ్ళే మంచివి, चमकने वाले पत्थर अच्छे हैं, नहीं गलत, हमको पत्थर कौन सा भी रहो एक ही पत्थर हमको चाहिए। मेरे से రాళ్ల కంటే ఒక మంచి నీలం ఒకటి గొప్పది, एक चमकने वाले पत्थरों से एक नहीं चमकने वाला पत्थर अच्छा है। यस यस करेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, పరమధర్మం అంటే ఏమిటి, परमधर्मम के मतलब क्या है, तो इसका आंसर मैं यहाँ पर लिखूंगा, आप लोग लिख ले सकते हैं। फर्स्ट పరమధర్మం का मतलब, పరమధర్మం मतलब ఇతరులు ఏ ఏ పనులు చేస్తే మనసు, తన మనసులకి తన మనసుకు ఇష్టం కాకుండా కష్టంగా ఉంటుందో తాను ఇతరుల పట్ల ఆయా పనులు చేయరాదు. ఇతరులకు కష్టపెట్టకుండా ఉండటమే పరమ ధర్మం. ये फर्स्ट आंसर. సెకండ్, తల్లిదండ్రుల ఆస్తికి ఎలాంటి కొడుకు అర్హుడు? మా బాప్ की दौलत के लिए किस तरीके का बेटा, ये తల్లిదండ్రులకు ఎలాంటి కొడుకు అర్హుడు? माँ बाप के लिए दौलत के लिए किस तरीके का लड़का चाहिए, उसका मतलब जो दौलत का हकदार होता है किस तरीके का लड़का चाहिए. तो यहाँ पर हम लिखेंगे తల్లిదండ్రుల తల్లిదండ్రుల మాటలు వినాలి విని వినాలి మరియు వాళ్ళు చెప్పిన పనులు చేయాలి. ఇలాంటివాడు వారికి क्या लिखेंगे? వారసుడు. ये हम लोग ऑलरेडी पढ़े. माँ बाप को किस तरह का, माँ बाप को किस तरह का लड़का चाहिए, माँ बाप की बात सुनने वाला और लोग का कहा मानने वाला, ऐसे ही उनकी दौलत का हकदार है बोलकर हम लिख सकते हैं. శరణాగతుల పట్ల కరుణ ఎలా చూపించాలి? जो लोग हमारे पास शरणार्थी आते हैं या मुसाफिर आते हैं, उन लोगों पे किस तरह रहम हम बताना चाहिए, उस तरीके के किस तरीके का रहम बताना चाहिए. ये थर्ड है, देखो నీవే, इसको मैं यहाँ से टिक करा देंगे, आप लिख लेंगे या आप चाहे तो यहाँ से लिख सकते हैं. देखिए यहाँ पे आप सिक्स है, ये यहाँ है आपका आंसर, यहाँ से लिख लीजिए आप नंबर थर्ड का आंसर. यहाँ पर నీవే దిక్కు, इस तरह यहाँ से आप लिख सकते हैं, क्योंकि बार बार लिखना भी अच्छा नहीं रहेगा, लेंथी बहुत लॉन्ग वीडियो हो जाएगा. మంచి మనిషికి తపో లక్షణాలు ఉండాలి, అవి ఏవి? माने अच्छे इंसान को अच्छे लक्षण होना चाहिए, वो कौन से है, तो वो भी यहाँ पर आपको बताऊंगा, वो भी आप लिख सकते हैं. देखिए यहाँ से आप ये थर्ड वाला ये आंसर आप लिख सकते हैं, इसका आंसर है आंसर नंबर फोर्थ, ये आप यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं.
ये आंसर आप इसके अंदर लिखेंगे तो आपको मिल चलिए उसके बाद लॉन्ग आंसर की ओर आते हैं। మీ పాఠశాలలో జరిగే పద్య బోయే పద్య పాఠ పోటీ క్రమం పాల్గొనే ఆహ్వానిస్తూ ఆహ్వాన పత్రం एक इनविटेशन बनाना है इसको। अच्छा, यहाँ एक लेसन एक आंसर छूट गया यहाँ पे देखिए। మనిషి అనుసరించాలని అనుసరించాలని సారీ అనుసరించాల్సిన ఉత్తమ లక్షణాల గురించి సొంత మాటలు రాయండి। इंसान जो अमल करता है और अच्छे लक्षण कौन से है ओन सेंटेंसेस में उसको लिखना है। తల్లిదండ్రుల का आंसर है ये। पहला लिखेंगे हम यहाँ पे తల్లిదండ్రులు చెప్పిన పనులు చేయాలి, వారి మాటలు వినాలి। माँ बाप का कहना मानना और उन लोगों की बात भी सुनना। और ఏ పని చేస్తే వారు బాధిస్తారు బాధిస్తారు। अगर हम कोई ऐसा काम करेंगे जिससे वो लोग को तकलीफ होती है तो అలాంటి పని ऐसा काम చేయరాదు, नहीं करना चाहिए, ऐसा काम हमको नहीं करना चाहिए। और ఇతరుల పట్ల दूसरों से ఇతరుల పట్ల సానుభూతి रहम కలిగి ఉండాలి, दूसरों पे रहम करके रहना चाहिए। उसके बाद हिंसा చేయకూడదు, हिंसा नहीं करना चाहिए। और, और సత్యమే పలకాలి, సత్యమే పలుకాలి, सत्य में वलगाली। और उसके बाद और क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, త్యాగము త్యాగము చేయుటకు త్యాగము చేయుటకు కూడా ఉండాలి। बस इतना ही आप लिखेंगे तो काफ़ी हो जाएगा। फाइव सेंटेंसेस में हमको लिखो कर रहा है। चलिए उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आपका देखेंगे क्या है। अभी हम पढ़े क्या करना है यहाँ पर। आपके स्कूल में पोएट पोएम्स का कंपटीशन हो रहा है। उस कंपटीशन के लिए लोगों को इनवाइट करते हुए एक इनविटेशन बनाना है। ये इनविटेशन है, देखिए यहाँ पर इनविटेशन जिसको हम तेलुगु में कहते हैं ఆహ్వాన పత్రం। आह्वान पत्रम ये हम कहते हैं। तो आह्वान पत्रम कैसा लिखेंगे यहाँ पर, ఆహ్వాన పత్రం, इनविटेशन। तो यहाँ पर क्या कहेंगे, यहाँ पर लिखेंगे మా పాఠశాలలో, हमारे स्कूल में పద్య పద్యాల పోటీ। इसको एक अच्छा इस तरह आप ड्रॉ करके लिखना है, इस तरह अच्छा इनविटेशन आप अच्छी तरह ड्रॉ करके लिखना है। एक बॉक्स इसको थोड़ा डेकोरेट करके लिखेंगे तो अच्छा लगेगा। ये పోటీ నిర్వహిస్తున్నాం, నిర్వహిస్తున్నాం। ఈ పోటీలో అందరూ ఆహ్వానితులే, ये लिख सकते हैं आप। हम हमारे स्कूल में पोएट, पोएट के कंपटीशन रख रहे हैं, इसको सभी यहाँ पर आ सकते हैं। उसके बाद आप लिखना है वेदिका, एड्रेस लिखना है यहाँ पे कोई भी एक प्रभुत्व पाठशाला, कहाँ पर हो रहा है, गवर्नमेंट स्कूल पाठशाला, यहाँ पर लिखेंगे सिद्दुलूरू, ये गांव है। उसके बाद डेट लिखना है यहाँ पर, कौन सी भी एक डेट लिखना, 15/12/2021 आप लिख सकते हैं। उसके बाद आना चाहिए समय, ये आपको थोड़ा हेड, हेडिंग करना है इसको, समयम टाइम, ఉదయం सुबह सुबह పదకొండు ముప్పై నిమిషాలకు बोल के इस तरह लिखिए आप, टाइम अपने हिसाब से लिख सकते हैं। అంశం పద్యాలు, अंशम माने किस मकसद से हो रहा है, पोएम्स के वास्ते हो रहा है। अब इसके बाद आपको कुछ भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं, हम्म, क्या लिख सकते हैं, अ, ఈ, ఈ పోటీలో, ఈ పోటీలో గెలిచిన, సారీ గెలిచిన వారికి బహుమతులు, जो जीते वालों को क्या करेंगे यहाँ पर, अवार्ड्स ప్రదానం చేయబడును। यहाँ पर एक दो नेम लिख सकते हैं। फर्स्ट మొదటి బహుమతి बोल के लिखिए, మొదటి బహుమతి पहला प्राइस दस हजार रुपये समझिए, कुछ भी डाल सकते हैं आप। రెండవ బహుమతి पाँच हजार रुपये। इस तरह आप इनविटेशन, इस तरह आपका इनविटेशन कंप्लीटली हो जाएगा। इस तरह आसानी से आप लिख सकते हो। चलिए उसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे, इसको ओन सेंटेंसेस लिखना है। क्षमा माने माफ करना, फॉरगिव करना। ఎదుటి వారిని, ఎదుటి వారిని క్షమించడం उत्तమ లక్ష్మణం, उत्तम लक्षणम, सामने वालों को माफ करना सबसे अच्छा लक्षण है। समता माने सबके साथ बराबर रहना है। అందరితో సమత కలిగి ఉండాలి, सबके साथ बराबरी रखना चाहिए। शरणागति, तो यहाँ पर हम शरणम, शरण मान, शरण पाना, तो మనము हम భగవంతుణ్ణి, భగవంతుణ్ణి శరణాగతితో సేవించాలి। इस तरह आप लिख सकते हैं। शरणा माने इखलास के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ, भक्ति के साथ हम कहते हैं, उसको कहते हैं। चलिए उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे देखिए ఈ క్రింది కొన్ని పదాలు ఉన్నాయి। यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, వాటిని సరిపద అర్థాలు, इसके मीनिंग्स भी यहाँ पर है। ये పదానికి సరైన అర్థము గుర్తించి రాయండి। अब कौन से वर्ड का कौन सा मीनिंग है आप पहचान के लिखना है। देखिए कोडुकु है, तो यहाँ पर कोडुकु अगर आप लिखेंगे, यहाँ पर कोडुकु माने लड़का, लड़का का यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर कोडुकु का मतलब है कि तनयुडु आता है, लड़का, तनयुडु। उसके बाद अंधाकारी, यहाँ लिखेंगे हम अंधकारी, अंधकारी का मतलब शिवुडु आता है, अंधकारी ने अंधकारी, शिवुडु भगवान। उसके बाद आता है पैलो, पैलोकगति, पैलोकगति, पैलोकगति मतलब ऊर्ध्वगति को कहते हैं यहाँ पे, ऊर्ध्वगति, ऊर्ध्वगति, कोई चीज का, कोई चीज की गति मतलब जरूरत नहीं रहना, मतलब खाद बोलते हैं ना, किसी चीज की कमी होने को कहते हैं। ओरलु दूसरे, इतरुलु को कहते हैं, इतरुलु, ओरुलु हो गया। और क्या बच गया यहाँ पे, हिंसा చేయకపోవడం, ये तो आपको बचा सो लिख देना है आपका हिंसा, हिंसा చేయక పోవడం माने हिंसा नहीं करने वाला, अहिंसा, ये आप लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। चलिए प्रकृति विकृति, प्रकृति विकृति पहचानना इसका। गा, ये गौरवम का गारवम आता, यहाँ पर आप लिख लेना है, ये गौरवम का गारवम यहाँ लिख लीजिए आप। पुण्यम का पुण्यम आता है। देखिए ये गा से शुरू हो रहा तो ये भी गा से शुरू होता, ये पू से शुरू हो रहा था ये भी पू से शुरू होता, ये ना से शुरू हो रहा तो ये भी ना से शुरू होता, निमिषम पा से शुरू हो रहा था ये भी पा से शुरू होता। पहचानना आसान है, पहले वर्ड से ही आते हैं प्रकृति विकृति, आप लिख लीजिए। चलिए उसके बाद ये प्लस लगा के लिखना है, मैं डायरेक्ट यहाँ से कराऊंगा। और यहाँ पर है तानु प्लस ओरुलु, तो इसको लिखना है तो मिला के कैसा लिखना है, तानु ओरुलु, नो नो आ रहा है यहाँ पे, ता नो रु लकु, इस तरह आप लिख सकते हैं। ता मेक्कडिकी, तामु प्लस एक्कडिकी है तो ता मेक्का सॉरी ता मेक्कडिकी, आप इस तरह लिख सकते हैं। మేఘుడు ప్లస్ అంబరము, మేఘ డంబరము, మేఘ డంబరము. తనువు ప్లస్ అయినా, తనువైన. ये अब ये प्लस लगा के लिखना है, बहुत आसान लिख सकते हैं। पथमूला केलन, यहाँ पे पथमूलकु लिख सकते हैं, पथमूलकु प्लस एलन लिख सकते हैं आप। अरहुंडगु, यहाँ पे लिख सकते हैं अरहुंडु, अरहुंडु प्लस अगुन ने, अगुने, इस तरह। तल्ली प्लस दंड्री, ये लिखा आसान है, तल्ली प्लस तंड्री। विभेदमेला, विभेदमु प्लस एला, ये आपका ग्रामर हो गया। अब उसके बाद ये प्रोजेक्ट वर्क है, तो आप अभी तक क्या पढ़े शतक पोएम में से, उसके अंदर से कुछ हासिल करना है, एक तीन थ्री पोएम्स को हासिल करके उसके मीनिंग्स भी, भाव भी लिख के लोगों के सामने प्रदर्शित करना है। चलिए, अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बहुत मेहनत लगती है, आप अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर मोट हम मैं डिमोटिवेट हो जाऊंगा। Best of luck.